Hello B.Sc 1st year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc 1st year Botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। दोस्तों इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे लाइकेंस के बारे में। लाइकेंस के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इसके जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में, अक्रेंस के बारे में, अक्रेंस यानी प्राप्ति स्थान, लाइकेंस कहाँ पर मिलता है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके क्लासिफिकेशन के बारे में, इसके स्ट्रक्चर के बारे में और इसके रिप्रोडक्शन के बारे में। यानी लाइकेंस के पार्ट वन के अंदर हम इसके काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करेंगे। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लाइकेंस का पार्ट टू, जिसके अंदर हम इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस और भी बचे हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करेंगे। तो स्टूडेंट यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। चलिए हेडिंग डाल लीजिए जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ लाइकेंस। सबसे पहले मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझा देता हूं कि लाइकेंस क्या है। दोस्तों हम फंजाई के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, दूसरी तरफ हम एल्गी के बारे में भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो एल्गी और फंजाई का यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो लाइकेंस भी बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो अगर मैं लाइकेंस के बारे में सिंपल शब्दों में कहूँ तो ये एल्गी और फंजाई का एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, एक एसोसिएशन होता है। समझ रहे हो? जैसे मैं आपको सिंपली कह दूं कि एक तरफ हमारे पास फंजाई है, दूसरी तरफ हमारे पास एल्गी है। अगर आप एक ऐसा प्लांट देखना चाहते हैं जिसके अंदर इन दोनों के कैरेक्टर पाए जाते हों, यानी फंजाई के भी कैरेक्टर मौजूद हों और एल्गी के भी कैरेक्टर मौजूद हों, तो उसे हम लाइकेंस कहेंगे, राइट। यानी एक ऐसा प्लांट जिसमें एल्गल कंपोनेंट भी प्रेजेंट रहता है, फंगल कंपोनेंट भी प्रेजेंट रहता है, यानी इन दोनों का एक सिम्बायोटिक एक एसोसिएशन होता है। तो चलिए यहाँ पर इंट्रोडक्शन हमें हेडिंग डाल लीजिए, यहाँ पर हम बुक्स के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं और समझते हैं। लाइकेंस जो होता है ये माइकोफाइकोफाइटा एक इस प्रकार का प्लांट होता है। माइको मतलब समझते हैं विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर हम स्टडी करते हैं फंजाई के बारे में, तो उसे कहा जाता है माइकोलॉजी। और विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर हम एल्गी के बारे में पढ़ते हैं उसे कहा जाता है फाइकोलॉजी। तो ये जो माइको फाइको इसीलिए लिया गया है क्योंकि इसमें एल्गल कंपोनेंट भी प्रेजेंट रहता है और फंगल कंपोनेंट भी प्रेजेंट रहता है। सो लाइकेंस माइकोफाइकोफाइटा इस प्रकार का प्लांट होता है जिसमें दो विभिन्न प्रकार के पौधे यानी कि एल्गी और फंजाई, इन दोनों वर्गों के पौधों का एक एसोसिएशन, एक सहचर्य होता है, जिसमें दोनों पौधे एक दूसरे को प्रॉफिट पहुंचाते हैं, यानी कि एक दूसरे के को लाभ पहुंचाते हैं। और ये दोनों पौधे सिम्बायोटिकली रूप से रहते हैं तथा एक ही पौधे के समान प्रतीत होते हैं। सिंपली लाइकेंस की काफ़ी सारे आपने एग्जाम्पल्स देखे होंगे, आप लोग यहाँ पर डायग्राम में भी देख सकते हैं।
लाइकेंस के पौधे में शरीर का जो आधार होता है वो फंजाई होता है, यानी इसका जो बेस बनाता है वो फंजाई फंगल कंपोनेंट का बना होता है तथा इसके जो हाइफी के साथ रहने वाली जो एल्गी होती हैं उनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और क्लोरोफिल की प्रेजेंटेशन के कारण यानी उसकी उपस्थिति के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड से ये कार्बोहाइड्रेट बनाती हैं जो कि न्यूट्रिशन में काम आता है। तो इस प्रकार से एल्गी जो होता है वो फंजाई को भोजन तथा फंजाई जो होता है वो एल्गी को आश्रय देता है, राइट। और इस प्रकार ये परस्पर निर्भर होने के कारण एक दूसरे पर ये प्रॉफिट पहुंचाते हैं और एक दूसरे पर ये निर्भर होते हैं और इसी निर्भरता के कारण लाइकेंस जो होते हैं वो ऐसे ड्राई इन्वायरमेंट में भी सफलतापूर्वक निर्वाह करते हैं, यानी कि बहुत ही खतरनाक, जैसे बहुत ज़्यादा सूखे की कंडीशन आ जाती है तो ऐसी कंडीशन में भी ये पौधा, ये जो लाइकेंस का प्लांट होता है ये सर्वाइव कर जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप किसी सूखे में एल्गी को रख देंगे तो एल्गी सर्वाइव नहीं कर पाएगी, वो तुरंत डेड हो जाएगी। अगर आप फंजाई को रखेंगे वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा। लेकिन इन दोनों के कंपोनेंट अगर किसी प्लांट के अंदर मौजूद हो तो वो सर्वाइव कर जाएंगे, जो कि होता है लाइकेंस, राइट। तो ये दोनों आपस में मिल करके ऐसी ऐसी जगह पर पनप जाते हैं, ऐसी ऐसी जगह पर सर्वाइव कर जाते हैं जहाँ पर इनका सिंगल का पनपना मौजूद जो कि पॉसिबल नहीं है, राइट। तो अकेले एल्गी और फंजाई जो होते हैं वो ऐसी जगह पर पनप नहीं सकते, जबकि इन दोनों का जो एसोसिएशन है वो आसानी से वहाँ पर सर्वाइव कर जाता है। हमें वनस्पति जगत में सहजीवन यानी सिम्बायोसिस का जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है वो लाइकेंस में ही देखने को मिलता है। लाइकेंस में जो एल्गी होता है वो बेसिकली साइनोफाइसी समुदाय से और क्लोरोफाइसी समुदाय से होता है, जबकि अगर हम फंजाई की बात करें तो फंजाई प्राय एस्कोमाइसिटीज समुदाय से होता है और बहुत ही कम मात्रा में बेसिडियोमाइसिटीज समुदाय के भी होते हैं। लाइकेंस के अध्ययन को लाइकेनोलॉजी कहा जाता है। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंदर हम लाइकेंस के बारे में स्टडी करते हैं वो कहलाती है लाइकेनोलॉजी। तथा इसके जो वैज्ञानिक होते हैं, जो कि इसके स्पेशलिस्ट होते हैं या विशेषज्ञ होते हैं, उसे कहा जाता है लाइकेनोलॉजिस्ट। अब हम देखते हैं लाइकेंस के सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में, यानी इनका वर्गीकृत स्थान। लाइकेन का जो सिस्टमेटिक पोजीशन है वो सदैव से ही एक मतभेद का विषय रहा है, क्योंकि ये दो पौधों का एक एसोसिएशन है। वैसे 1950 मार्टिन ने 1950, एलेक्सोपोलस 1956 का विचार है कि, कि इनको फंजाई के साथ रखा जाना चाहिए और स्मिथ 1955 के अनुसार इन्हें एक अलग वर्ग मिक्सोफाइकोफाइटा में रखा जाना चाहिए, क्योंकि इसमें दोनों पौधे एल्गी और फंजाई दोनों का ही एक तरीके से एसोसिएशन है। अब हम देखते हैं इसके अक्रेंस के बारे में, यानी प्राप्ति स्थान, ये कहाँ पर पाए जाते हैं। तो लाइकेंस प्राय संसार के सर्वत्र विभिन्न स्थानों पर पाए जाते हैं तथा प्राय ये पत्थरों, वृक्षों की छालों, लकड़ियों, पौधों के तनों, चट्टानों आदि पर आसानी से उग जाते हैं, यानी ऐसे स्थानों पर ये उगते हैं जहां पर अन्य पौधों का उत्पन्न होना संभव नहीं है। लाइकेंस के लगभग 400 वंश व हज़ार जातियां पाई जाती हैं। कुछ लाइकेंस ध्रुव प्रदेशों में जहां तापक्रम बहुत अधिक कम होता है ऐसी जगह पर भी पाए जाते हैं और हिमालय पर लगभग दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर भी विभिन्न प्रकार के लाइकेंस उगते हैं। भारत में लाइकेंस हिमालय तथा अन्य पहाड़ी स्थलों पर प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। प्रचुर मात्रा यानी कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। लाइकेंस की प्लांट बॉडी जो होती है वो थैलोइड स्ट्रक्चर होती है, थैलस की बनी होती है जो कि सामान्य ब्राउन कलर के या ग्रीन कलर के होते हैं। कुछ स्पीसीज इनकी येलो कलर की, ऑरेंज कलर की, ब्राउन कलर की या रेड कलर की, यानी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव कलर्स की बनी होती है। अगर हम इनके क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण की बात करें तो लाइकेंस के अंदर उपस्थित जो फंजाई होता है उसके बेस पर जाहल वर्करन ने 1926 में लाइकेंस को क्लासिफाइड किया। उन्होंने लाइकेंस को दो भागों में डिवाइड किया, एस्कोलाइकेंस एंड बेसिडियोलाइकेंस। एस्कोलाइकेंस के अंदर उपस्थित जो फंजाई होता है वो एस्कोमाइसिटीज वर्ग का होता है, जबकि बेसिडियोलाइकेंस के अंदर जो फंजाई होता है वो बेसिडियोमाइसिटीज वर्ग का होता है। इसके बाद फर्दर इन्होंने एस्कोकार्प के बेस पर दो भागों में डिवाइड कर दिया, जिम्नोकार्पी एंड पायरिनोकार्पी। जिम्नोकार्पी के अंदर जो एस्कोकार्प होता है वो एपोथीसियम टाइप का होता है, जबकि पायरिनोकार्पी के अंदर जो एस्कोकार्प होता है वो पेरीथीसियम टाइप का होता है। इसके बाद एक वैज्ञानिक आए जिनका नाम है ह्यू। ह्यू ने 1899 में लाइकेंस की एक्सटर्नल फीचर्स यानी बाह्य प्रकृति के आधार पर इनको निम्न तीन भागों में डिवाइड किया। Number first crustose lichens, number second foliose lichens, number third fruticose lichens. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं क्रस्टोस लाइकेंस के बारे में। ये चट्टानों यानी रोक की, पौधों की छालों आदि पर पाए जाते हैं। इनका जो थैलस होता है वो चपटा होता है तथा सबस्ट्रेटम के साथ पूरी तरह चिपका रहता है, जैसे for example Graphis, Graphis scripta. Number second पर आता है फोलियोज लाइकेंस। इसकी जो प्लांट बॉडी होती है इस लाइकेंस की वो पत्तों के समान लीफ लाइक होती है और इसका थैलस जो होता है वो नीचे की तरफ से सबस्ट्रेटम से राइजिन के द्वारा जुड़ा रहता है, जैसे फाइशिया या गायरोफोरा या पॉर्मेलिया, राइट। नंबर थर्ड पर आता है फ्रूटिकोस लाइकेंस। इसका जो थैलस होता है वो आकार में बड़ा होता है, ब्रांच्ड होता है, श्रब लाइक होता है और ये वृक्षों पर लटकते हैं और इरेक्ट भी होते हैं, प्रोस्ट्रेट भी होते हैं, जैसे आसनिया व क्लेडोनिया। इसके बाद अब हम डिस्कस करते हैं लाइकेंस के स्ट्रक्चर के बारे में। तो लाइकेंस की जो प्लांट बॉडी या इसकी जो इंटरनल स्ट्रक्चर होती है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स होती है, बिकॉज इसमें फंगल कंपोनेंट भी प्रेजेंट रहते हैं और एल्गल कंपोनेंट भी इसके अंदर पाया जाता है। अभी मैं आपको डायग्राम्स दिखाता हूं जो कि आपको एग्जाम पेपर में बनाना होगा, क्योंकि ये साढ़े सात नंबर या दस नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है लाइकेंस के बारे में। तो ये डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं लाइकेंस के बारे में। तो देखिए सबसे पहला जो डायग्राम आप देख रहे हैं ये है क्रस्टोस लाइकेंस। क्रस्टोस लाइकेंस के अगर आप स्ट्रक्चर देखें तो ये है सबस्ट्रेटम, ये है इसकी फ्रूटिंग बॉडी और ये है लाइकेंस। इसके बाद ये जो आप बी डायग्राम देख रहे हैं ये है फोलियोज लाइकेंस, जिसमें आप देखेंगे ये है इसका एपोथीसिया, ये है इसमें फोलियोज लाइकेन पॉमेलिया।
इसके बाद आप देखेंगे ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं इसमें आपको उल्टा लटका हुआ दिखाई देगा, जिसमें एपोथीसिया उल्टा लटका दिखाई दे रहा है। ये फ्रूटिकोस लाइकेंस है जो कि पेंडेंट है। इसमें आप देखेंगे ये इरेक्ट है पूरी तरह से, आप देखेंगे तो जो फ्रूटिकोस लाइकेंस है ये इरेक्ट होता है और ये है बेसिडियो लाइकेंस, राइट। तो ये पांचों डायग्राम आप लोग बना सकते हैं अगर लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए। सो स्टूडेंट, लाइकेंस एल्गी तथा फंजाई दोनों का बना होता है तथा इसके थैलस को हम कंसोर्टियम कहते हैं। इसमें ट्रांसवर्स सेक्शन काट के देखने पर ज्ञात होता है कि इसमें बाहर की तरफ आउटर रिंड होती है और थैलस का ऊपरी व निचले भाग में फंगल हाइपी का बना होता है। आउटर रिंड के दोनों ओर फंगल हाइपी का बना हुआ एक डेंस ग्रुप होता है जिसे हम कॉर्टेक्स कहते हैं और सेंट्रल पोर्शन में फंगल हाइपी का एक लूज ग्रुप होता है यानी ढीला समुदाय होता है जिसे हम मेड्यूला कहते हैं। मेड्यूला के बाहरी भाग की ओर व ऊपरी व निचली सतह पर दोनों तरफ एल्गी की कॉलोनी पाई जाती है और यह एल्गल लेयर या गोनिडियल लेयर कहलाता है। तो ये हमने डिस्कस किया लाइकेंस के स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम डिस्कस करेंगे लाइकेंस के अंदर रिप्रोडक्शन के बारे में, यानी इनमें प्रजनन कैसे होता है। तो लाइकेंस में रिप्रोडक्शन तीनों मेथड से होता है। इसमें वेजिटेटिव, सेक्सुअल और एसेक्सुअल तीनों प्रकार से इसमें रिप्रोडक्शन होता है। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में। सो स्टूडेंट, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में सबसे पहले आप लोग हेडिंग डालेंगे बाय सोरिडिया। नंबर फर्स्ट आपका हेडिंग होगा बाय सोरिडिया। ये जो सोरिडिया होते हैं ये ब्राउन कलर की स्मॉल बड लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं जो कि थैलस के ऊपर पूर्ण रूप से दिखाई देती हैं। इनमें एल्गी के एक या दो सेल्स होती हैं तथा कुछ फंगल हाइपी की भी सेल्स होती हैं और ये जर्मिनेट करके लाइकेंस को जन्म देते हैं। ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इन स्ट्रक्चर के अंदर अभी जस्ट मैंने आपको बताया था कि लाइकेंस की स्ट्रक्चर के अंदर अपर में अपर कॉर्टेक्स होता है, ये गोनिडियल लेयर है जो कि एल्गी का एल्गल कंपोनेंट का बना होता है और ये बीच में आपको मेड्यूला दिखाई देता है, ये इसका लोअर कॉर्टेक्स होता है। तो ये है verti vertical section of foliose lichens, right. अब हम देखते हैं नंबर सेकंड वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का जो मेथड है वो है बाय इसीडिया। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का ये सेकंड मेथड होता है। ये भी थैलस पर निकली हुई ब्लैक कलर की आउटग्रोथ होती है तथा सोरिडिया के भांति कवक सूत्रों यानी फंगल हाइपी व एल्गल सेल्स की बनी होती है, परंतु ये थैलस से अलग नहीं होती हैं। ये अलग होने पर एक नए लाइकेन पौधे को जन्म देते हैं। कुछ वैज्ञानिक इन्हें फोटोसिंथेटिक ऑर्गन्स भी मानते हैं। सिफेलोडिला तथा साइफेलो ये सब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में सहायक स्ट्रक्चर्स होती हैं। अब हम डिस्कस करते हैं लाइकेंस के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कई बार एग्जाम पेपर में अलग से पांच नंबर में पूछा जाता है describe the reproduction in lichens, तो उस समय आप लोगों को ये तीनों रिप्रोडक्शन के मेथड एक्सप्लेन करने होंगे। नंबर सेकंड पर आप लोग हेडिंग डाल लीजिए एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। कुछ लाइकेंस में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ब्लैक कलर के स्पोर्स बनने के कारण होता है और ये स्पोर्स फ्लास्क या सब पिकनिडिया में उत्पन्न होते हैं। ये स्पोर्स जर्मिनेट करके फंगल हाइपी बनाते हैं। यदि यह फंगल हाइपी शैवाल कोशिका यानी कि एल्गल सेल के संपर्क में आ जाता है तो एक नए थैलस, एक नए लाइकेन का थैलस बन जाता है। ये जो आप डायग्राम यहाँ पर देख रहे हैं ये है लाइकेंस इसीडिया फॉर्मेशन और ये जो आप कंप्लीटली यहाँ पर देखते हैं lichens isidia formation by soredia formation. तो ये वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के बारे में जैसा कि मैंने डिस्कस किया था कि लाइकेंस के अंदर जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है वो सोरिडिया और इसीडिया की हेल्प से होता है, उसी का ये डायग्राम दिखाया गया है।
इसके बाद अब हम डिस्कस करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। अधिकांश लाइकेन एस्कोलाइकेन होने के कारण सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मेन पार्ट फंजाई का बना होने के कारण लाइकेन्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कवक वर्ग एस्कोमाइसिटीज के सदस्यों के समान होता है। लाइकेन्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फलस्वरूप फ्रूटिंग बॉडी एपोथीसिया बनता है और पैराथीसिया बनता है। लाइकेन्स में फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कार्पोगोनियम होता है और मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होता है वो स्पर्मेटेंजियम होता है। कार्पोगोनियम में कोइल्ड फिलामेंट होता है, इसको आप लोग नोट डाउन करेंगे, थोड़ा सा और भी है यहाँ पर। कार्पोगोनियम जो होता है वो कोइल्ड फिलामेंट होता है और इसकी ऊपरी भाग को हम बोलते हैं ट्राइकोगाइन तथा नीचे वाले भाग को हम कार्पोनियम कहलाता है। स्पर्मेटेंजियम में नॉन मोटाइल स्पर्म्स उत्पन्न होते हैं तथा मेल व फीमेल आपस में फ्यूजन करके एस्की व एस्कोस्पोर्स बनाते हैं। ये फ्रूटिंग बॉडी एपोथीसियम या पैराथीसियम में परिवर्तित होते हैं। ये जो आप यहाँ पर डायग्राम देख रहे हैं ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के डायग्राम को आप शो कर सकते हैं। Diagrammatic vertical section of the fructification apothecium of lichen, जिसमें आप ध्यान से देखेंगे ये है इसका मेड्यूला, ये है इसका लोअर कॉर्टेक्स, ये अपर कॉर्टेक्स, ये इसमें एल्गल लेयर है, ये इसमें हाइपोथीसियम है, ये इसमें थीसियम है, ये पैराफाइसिस है और ये है एस्की जिसके अंदर एस्कोस्पोर्स होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ लाइकेन, जिसमें काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर होंगे। एंड उसके बाद role of lichens in environmental pollution, या इसके बाद फिजियोलॉजी ऑफ लाइकेन्स। तो लाइकेन्स से रिलेटेड कुछ और भी पॉइंट्स है जिसे हम आगे वाली वीडियोस में कवर करेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।